तो होममेड Hydra Facial के फोर्थ एंड फाइनल स्टेप के बाद जो इसने रिजल्ट्स दिए हैं वो आपके सामने हैं। मतलब यार कितना हसीन सा इसने पिंकिश ग्लो दे दिया है। इंस्टेंटली स्किन बिल्कुल ब्राइटन अप हो गई है, एकदम फ्रेश हो गई है। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ DIY Hydra Facial करने वाली हूँ जो कि फोर्थ स्टेप पे बेस करेगा। पहले क्लिनजिंग करेंगे, एक्सफोलिएशन करेंगे अपनी स्किन की, फिर हम मसाजिंग क्रीम बनाएंगे, लास्ट में हम बनाएंगे अपना फेस पैक। तो चलते हैं फटाफट से अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज आप लोगों के साथ जो मैं DIY base Hydra Facial बनाने वाली हूँ, बहुत ही सिंपल से बेसिक से इंग्रेडिएंट्स के साथ हम तैयार करेंगे जो कि नॉर्मली आपकी किचन में अवेलेबल होते हैं। तो फर्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम क्लिनजिंग करेंगे, जिसके लिए हमने टू टेबल स्पून यहाँ पर रॉ मिल्क यूज़ किया, कच्चा दूध। आप चाहें तो बॉयल भी यूज़ कर सकते हैं या आप टेट्रा पैक वाला भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप रॉ मिल्क यूज़ करें क्योंकि इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं ना वो आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा सुपर बेनिफिशियल होने वाले हैं। और जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है इस पूरे facial के लिए, जो कि ऑलमोस्ट हर स्टेप में हम यूज़ करने वाले हैं, वो हम यूज़ करेंगे रिसलिन, चूँकि ये हाइलुरोनिक एसिड का सब्सटीट्यूट है यहाँ पर बेसिकली। क्योंकि आप जैसे कि आप लोगों को पता है, अगर आप लोगों ने Hydra Facial लिया होगा तो जो उसका मेन इंग्रेडिएंट होता है वो आपकी स्किन पे हाइलुरोनिक एसिड को जो है पेनिट्रेट करने के लिए किया जाता है, ताकि आपकी स्किन बिल्कुल फ्रेश हो जाए। आपकी जो रिंकल्स या फाइन लाइंस हैं जो भी आपके स्किन पे समटाइम आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाती है, डल हो जाती है, टैनिंग हो जाती है, वो सबको रिमूव कर देती है। तो अब ये जो देसी सा हमने देसी तरीके से देसी जुगाड़ <laughs> लगा के जो बेसिकली हम ये आज अपना facial करने वाले हैं ना, ट्रस्ट मी इसके जब मुझे फाइनल रिजल्ट्स मिले थे ना, मैं सही बता रही हूँ, मैंने Hydra Facial भी लिया है तो मुझे ऑनेस्टली इतने कोई ख़ास दोनों में डिफरेंस फील हुआ नहीं। बस थोड़ी सी आपको मेहनत करनी होगी। अच्छा, इससे आपकी इतनी प्यारी तरीके से क्लिनजिंग होगी ना, आपकी जितनी भी स्किन में जो भी इम्प्योरिटीज़ होंगी, डस्ट होगी, अगर आपने मेकअप किया हुआ है एज अ मेकअप रिमूवर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और आप इस तरह इसको बना के स्टोर कर लें, लेकिन मेक श्योर आपको उसको फ्रिज में रखना होगा तो आपका एक हफ्ते तक ये चल जाएगा। सोने से पहले आपने जस्ट ये वाला एक फर्स्ट स्टेप भी आपने कर लिया ना, आप सुबह उठेंगे ना, आपकी स्किन इतनी ज़बरदस्त हुई भी होगी ना, इतनी बेबी स्किन आपको फ़ील होगी, किसी फेस वॉश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इवन बाद में आपको मॉइस्चराइज़र लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतनी डीपली हाइड्रेट हो जाएगी आपकी स्किन। तो बहुत ही बेसिक सा स्टेप है। तो हम इससे क्लिनजिंग करेंगे, जिसकी वजह से चूँकि हमें पहले अपनी स्किन को प्रेप करना होगा। ये सारा जो हम facial कर रहे हैं, सारे स्टेप्स मैं आपको बता रही हूँ, किसी भी कोई भी आप facial करते हैं तो पहले क्लिनजिंग बहुत ज़रूरी होती है। आप चाहें तो जस्ट डायरेक्टली आप फेस वॉश करके भी अपना facial स्टार्ट ले सकते हैं, बट ये जो छोटे छोटे स्टेप्स होते हैं ना, ये नेक्स्ट लेवल का ग्लो ले आते हैं आपके facial के अंदर। तो बहुत ही हल्के हल्के हाथों के साथ आपने इसकी क्लिनजिंग करनी है। आप चाहें तो कॉटन बॉल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, कॉटन पैड्स जो होते हैं। यहाँ पर मैं ड्राई वाइप यूज़ कर रही हूँ।
अगर आपकी सुपर ड्राई स्किन है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है, तो आप बहुत ही जेंटल वे में हल्के हल्के हाथों के साथ भी क्लेंजिंग कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। चार से पाँच मिनट के लिए आपने इसको करना है ताकि आपकी स्किन बिल्कुल तैयार हो जाए facial के लिए। ये आप देख सकते हैं। और इसको थोड़ा सा कोशिश कीजिएगा चार से पाँच मिनट के लिए आपने रेस्ट भी देना है, ताकि जो हमने जो भी हमने कच्चा दूध और ये जो ग्लिसरीन का जो मिक्सचर बनाया है, हमारी स्किन थोड़ी एब्जॉर्ब कर ले। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप तो मेरा फाइनल हो चुका है। अब हम सेकंड स्टेप की तरफ चलेंगे, जो कि नॉर्मली facial के अंदर सेकंड स्टेप हमारा स्क्रबिंग होता है, बट हम यहाँ पर Hydra facial कर रहे हैं तो हमें अपनी स्किन को डीपली हाइड्रेट करना है। और जैसे कि हम सबको पता है कि जब हम स्क्रब करते हैं तो हमारी स्किन कहीं ना कहीं थोड़ी सी हार्श हो जाती है, थोड़ी सी ड्राई हो जाती है, जो कि हमें नहीं करनी। तो हम स्क्रबिंग नहीं करेंगे, हम स्क्रबिंग के बदले यहाँ पर एक्सफोलिएट करेंगे, थोड़ा सा स्किन को अपनी एक्सफोलिएशन करेंगे, जिससे आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स काफ़ी हद तक रिमूव हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ गंदम का आटा। आप चाहें तो बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। इवन जो ऑरेंज कलर की जो मसूर की दाल होती है ना, हाँ, वो आप उसको भी लेके <laughs> बहुत ही फाइन सा पाउडर बना लें, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। बट ज़्यादा जो बेस्ट है ना, यहाँ पर मैं यूज़ करने वाली हूँ गंदम का आटा, क्योंकि जैसे कि मैंने और भी रेमेडीज़ की उसमें मैंने बताया, और अगर आप लोगों ने देखी हो मेरे और वीडियोस, जो गंदम का आटा होता है ना, ये आपकी स्किन पे पिंकिश सा ग्लो लाता है। तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीके से हमने पानी में इसको डिज़ोल्व कर लिया था। ये देखें, जैसे आप नॉर्मली आटा गूंदने का जो इनिशियल स्टेज होती है ना, वही वाला सीन करना है आपने। और बहुत ही हल्के हल्के हाथों के साथ इस जो पेस्ट बनाया हमने, इसकी हम ऑलमोस्ट स्क्रबिंग भी आप कह सकते हैं, बट एग्जैक्टली इसको स्क्रबिंग का तो मैं नाम नहीं दूंगी, क्योंकि आप अपनी स्किन को एक्सफोलिएट कर रहे हैं। अगर आपका टी जोन एरिया ज़्यादा ऑयली है, मैं टी जोन एरिया का थोड़ा साइन बना रही हूँ जिनको नहीं पता है, जिनको पता है वेल एंड गुड, मगर मेरी ऑयली स्किन है तो मैं ये जो मैंने बनाया है स्क्रब टाइप, ये मैं पूरे फेस पर ही अप्लाई करूँगी, ताकि अच्छी तरीके से जो एक्सेस ऑयल है वो मेरी स्किन से रिमूव हो जाए। चार से पाँच मिनट के लिए बहुत बहुत ही हल्के हाथों के साथ आपने मसाज देना है इसका, ताकि जितनी भी डेड सेल्स है वो निकल जाएगी। क्योंकि क्लिनजिंग से तो आपकी स्किन सिर्फ क्लीन होती है, लेकिन जो थोड़े से थोड़े ढीठ टाइप स्किन होती है ना, जैसे ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होते हैं, तो ये इससे ही रिमूव होने वाले हैं। और कोशिश कीजिए जितने सुकून से आप हल्के हल्के हाथों से करेंगे तो आपकी स्किन स्किन रैश नहीं करेगी, स्किन पर पैचेस नहीं आएंगे। और जिनकी सुपर ड्राई स्किन है वो बस एक से दो मिनट की नहीं करें, बहुत ज़्यादा इसको उनको रब करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट के लिए मैं अच्छी तरीके से स्किन को जितनी भी मतलब जो भी मेरी डेड सेल्स होगी अच्छी तरीके से रिमूव करूँगी, थोड़ी सी अपनी स्किन को फ्रेश लुक दूँगी आप। और हल्का हल्का से हम हाथों पे भी इसको लगा लेंगे। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट दो से तीन मिनट के लिए ही मैंने की है स्क्रबिंग।
और अब जस्ट मैं नॉर्मल टैप वाटर से अपने फेस को वॉश कर लूँगी। आप चाहें तो वाइप आउट भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे छोटे छोटे से पार्टिकल्स लगे ही रह जाते हैं, सो it's better कि आप थोड़ा स्प्लैश कर लें तो फ्रेश लुक आ जाएगा आपके फेस पे। तो ये आप देख सकते हैं हमारा सेकंड स्टेप भी कितनी स्मूथली हमने दो स्टेप्स हमने इसके कर लिए हैं। अब हम चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ, जो कि हम मसाजिंग क्रीम बनाएंगे, जो कि बहुत ही मज़ेदार सा मुझे स्टेप लगा था और बनाने में और लगाने में भी बहुत इंटरेस्टिंग सा लगेगा। जो उसका मेन इंग्रेडिएंट है वो है हमारा बीट रूट, चुकंदर। चुकंदर का हम यहाँ पर जूस यूज़ करने वाले हैं। फ्रेश चुकंदर ले लें, इसको मैंने ब्लेंड कर लिया था। ब्लेंड कर लें, आप चाहें तो वो ग्रेट कर लें, कद्दूकस कर लें, बस टू टेबल स्पून इनफ होगा। और आप चाहें तो अगर आप जल्दी में हैं और आपके पास टाइम नहीं है तो आप बीट रूट पाउडर का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब इसको थोड़ी सी क्रीमी कंसिस्टेंसी में लाना है, जिसके लिए यहाँ पर मैं यूज़ करने वाली हूँ एलोवेरा जेल। फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास प्रिजर्वेटिव था तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। कोशिश किया करें ट्रांसपेरेंट में यूज़ कर लें, अदरवाइज़ आप कोई कलर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थोड़ा थोड़ा करके हम ऑलमोस्ट टू टेबल स्पून के अराउंड ही हम इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे, जब तक कि इसकी थोड़ी सी क्रीमी सी कंसिस्टेंसी हमें फ़ील ना हो, जब तक कि हम इसको डालते रहेंगे। और अब यहाँ पर चली जाएगी अगेन जो हमारा सुपर इंग्रेडिएंट है इसके अंदर ग्लिसरीन, वो हम अराउंड वन टेबल स्पून इसके अंदर ऐड कर देंगे। और लास्ट में थोड़ा सा डाइल्यूट करने के लिए इसके अंदर मैं वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम फ्रेश बिल्कुल रोज़ वाटर इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ। ये सारी चीज़ें जब स्किन में एब्जॉर्ब होंगी ना, ट्रस्ट मी ऐसा मैजिक दिखाएंगी ना, मज़ा ही आ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को मैं बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये क्रीम हमारी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। अब चलते हैं अपने थर्ड और सेकंड लास्ट स्टेप की तरफ, जो है मसाजिंग क्रीम। तो ये क्रीम हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है, बड़ी स्मूथ सी बनी है। आई थिंक थोड़ा सा ना मैं आपको उसको जूम इन करके दिखाती हूँ ताकि अच्छी तरीके से आप देख सकें। आप ये देखें इतनी थिक होनी चाहिए, अगर इनकेस रनी हो जाए, थोड़ी लिक्विड हो जाए तो कोई टेंशन की बात नहीं, आप इसमें एलोवेरा जेल मज़ीद ऐड कर लें। यही तो फ़ायदा होता है डीआईवाई बेस्ड चीज़ों का यार, जो रेमेडीज़ होती हैं ना, जो नेचुरल चीज़ें होती हैं, आप उसमें इंग्रेडिएंट्स थोड़े से कम ज़्यादा भी हो जाएँ तो इतना मसला नहीं होता, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। और इतनी स्मूथ ब्लेंडिंग हो रही थी ना इसकी, मैं आपको क्या बताऊँ, मज़ा ही आ जाएगा। इतना बटरी सा इफेक्ट आ रहा था, क्योंकि ऑलरेडी इसमें एलोवेरा जेल भी है, तो ये स्किन को ना, मतलब जितने भी आपके पोर्स होते हैं ना, उनको ब्लर कर देता है। अच्छा, अब इसको हल्के हल्के हाथों के साथ आप मसाज करते रहेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। अगर आपको फेशियल के स्टेप्स आते हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं आते तो कोई बात नहीं। आप बस मेन जो पर्पस है ना, वो हमें स्किन में इसको पेनिट्रेट करना है। बहुत ही हल्के हल्के जेंटल वे में आपने इसको मसाज देना चार से पाँच मिनट के लिए। आप इसमें, आप इसको दो तीन दफ़ा भी इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। अब जैसे जैसे आपको फील होना कि हाँ ये अच्छी तरीके से स्किन में एब्जॉर्ब हो गई, then again आप इसकी एप्लीकेशन कर लें, दो से तीन से चार दफ़ा भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। क्योंकि इसमें विटामिन सी होता है बीट रूट के अंदर, चुकंदर के अंदर, और जब ये हाइलुरोनिक एसिड के साथ मिलता है, जिस जो कि इसका सब्सटीट्यूट यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ग्लिसरीन, तो आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज कर देता है।
आपकी स्किन इतनी बेबी स्किन हो जाती है, इतनी सॉफ्ट हो जाती है और बहुत ज़्यादा आपको ना मतलब फ़ील होगा, बहुत ही विजिबल सा रिजल्ट आएगा। ये देखिए मैं इसको वाइप आउट करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह इसको मैं पहले रिमूव कर लूँगी। उसके बाद अगर आप चाहें तो डायरेक्टली मास्क अप्लाई कर सकते हैं, बट मैं फिर भी थोड़ा सा ना एक दफ़ा इसको वॉश करूँगी ताकि अच्छी तरीके से रिमूव हो जाए। क्योंकि देखिए हमने मसाज किया है ना, उससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा हीटअप हो गई है। तो अब अपने जो पोर्स हैं ना उनको थोड़ा रिलैक्स करना है, अपनी स्किन को थोड़ा सा काम करना है, जिसके लिए यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं दो बेसिक से स्टेप्स, दो बेसिक से इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे फोर्थ और लास्ट स्टेप के, जो कि यहाँ पर मैं यूज़ करने वाली हूँ मास्क बनाने के लिए मुल्तानी मिट्टी। मैं यहाँ पर सईद गनी की यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो पंसार स्टोर से ले लें, पत्थर भी आता है, आप उनको पीस लीजिए या तो फिर आप पिसी भी ले लें, आप पर डिपेंड करता है। इवन ऑनेस्टली वो काफ़ी कॉस्ट इफ़ेक्टिव तरीके से आप उसको मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में आप ले सकते हैं कम पैसों में, अदरवाइज़ आप ये भी ले सकते हैं। जिस तरह भी आपको आसानी हो, सहूलत हो, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो मैं अराउंड वन टेबल स्पून मैं इसमें मुल्तानी मिट्टी यूज़ करने वाली हूँ और जितनी मैं मुल्तानी मिट्टी यूज़ करूँगी ऑलमोस्ट उससे थोड़ी सी ज़्यादा मैं इसमें ग्लिसरीन ऐड कर दूँगी और उसको बहुत अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। वन टेबल स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, मतलब मैं इतना बना रही हूँ कि एक पैच बना रही हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है एक दफ़े पूरा Facial करूँगी सारे स्टेप्स, तो बहुत ज़्यादा भी बनाएं मत, वेस्ट मत करें, उतना बनाएं जितना आपको लगाना हो। और ये पूरा मास्क है ना, आप महीने में एक दफ़ा कर लेना, ट्रस्ट मी आपको बस एक महीने की छुट्टी हो जाएगी आपकी, मैं सही बता रही हूँ। और इसमें अगेन अब अपना ज़बरदस्त सा जो मेन इंग्रेडिएंट है, हमारा मैजिकल इंग्रेडिएंट है, ग्लिसरीन ऐड कर देंगे। थोड़ी सी मैं और ऐड करूँगी क्योंकि ऑनेस्टली बहुत ना टॉफ़ी टॉफ़ी टाइप होने लग जाएगी इस स्टेज में ना, तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दिया था क्योंकि वैसे भी मुल्तानी मिट्टी बहुत जल्दी जल्दी ड्राई हो जाती है। तो ये ज़बरदस्त सा हमारा जो मास्क है वो तैयार हो चुका है। अब हम इसको लगा लेंगे अपने फेस पे। ये देखें इस तरह लम्स ना बने, थोड़ा सा आपने अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है और बहुत आराम से आप इसको लगा लें। इसको कोई आपको मसाज देने की ज़रूरत नहीं है, आप दस से पंद्रह मिनट से बीस मिनट तक भी लगा सकते हैं, कोई इसमें ऐसे कोई टेंशन की बात नहीं है। पंद्रह बीस मिनट के लिए लगाएं, अपने जो स्किन के पोर्स हैं उनको रिलैक्स करें, बहुत ही सूदिंग सा इफेक्ट देगा। अच्छा, ग्लिसरीन कभी भी कभी भी ज़िंदगी में खुदारा डायरेक्ट यूज़ मत कीजिएगा, मैं आपको बता रही हूँ। ये इसी से रिलेट कर रहा था ये, ये बात। हमेशा से अपनी मम्मा से ही मैं सुनते हैं बेटा डायरेक्ट मत लगाओ स्किन जल जाएगी, बहुत से बड़े बुज़ुर्गों से सुना और ये बात सच्ची है। हमेशा जब भी आपने ग्लिसरीन लगानी है किसी ना किसी चीज़ के साथ मिला के लगानी है, मतलब पानी के साथ नहीं ऑफ कोर्स, लेकिन कोई भी आपके साथ एक और इंग्रेडिएंट होना चाहिए, क्योंकि थोड़ी सी ना इसकी तासीर थोड़ी गर्म टाइप होती है तो वो डायरेक्टली आपकी स्किन को बर्न कर सकती है। हमेशा इसको डाइल्यूट करके आपने यूज़ करना है। दस पंद्रह मिनट के लिए इसको सुकून से लगे रहने दें, हाथों पे भी लगा लें।
और फिर ताकि आपको ना अच्छी तरीके से पूरे पूरे रिजल्ट। अच्छा, मेरी कोशिश होती है मैं कोई भी रेमेडी बनाती हूँ ना उसको वेस्ट नहीं होने देती, हाथों पैरों पे लगा लेती हूँ। अच्छी तरीके से लगा लें, कोई मसाज नहीं करना, कुछ नहीं करना, बस आप ये लगा कर आप चाहें तो थोड़ा सा नैप भी ले सकते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए। और चूँकि देखें ड्राई तो ये होगी नहीं क्योंकि इसके अंदर ग्लिसरीन ऐड हुई हुई है, तो ये ऑफ कोर्स ये थोड़ी सी वेट वेट ही रहेगी। ये देखिए, ये देखें, ये देखें कमाल, माशाल्लाह, मतलब यार लिटरली मेरा दिल खुश हो गया था इसके रिजल्ट्स देख के ना। देखिए कितना पिंकिश ग्लो दिया। अब ये भी नहीं आप कह सकते कि बीट रूट लगाया तो पिंक हो रहा है, भाई वो तो मैंने धो लिया था, बट ये अंदर से आपकी स्किन को इतना टिंटेड सा इफेक्ट दे देगा ना, मतलब मैं बता रही हूँ बहुत जादू होने वाला है आपकी स्किन पे। आप इसको यूज़ कीजिए और प्लीज़ अगर आप उसको यूज़ करें ना तो उसके जो है ना रिजल्ट्स जो है ना मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। इंशाल्लाह आप लोगों के साथ फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट न्यू रेमेडी के साथ। जब तक कि अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।